यह डेमोक्रेसी के लिए खत्रा है बीजेपी सरकार आप देखो लाखों किसान बोडर पर बैटे वे हैं और अर्याना को मुख्यमंतरी इनको आतंको आदी कहता है तो यह इस्तिति किसी भी लोगतांत्रिक देश के लिए अच्छी बात नहीं हो कल बारत बंद पूरा सक्सास्फुल रहा है और मैंने भी जगह जगह देखे हैं ऐसी स्तिति के अंदर यह जो बीजेपी और जेजेपी के गडबंदन के परतित जो नफ्रा तर्याना के लोगों के अंदर है वो हर गाव में सपस्ट जिलक रहे हैं सिर्सा में पहले संदोलन शुडू हो गया था यहां पर एक का मोर्चा लगा हुआ है चे अटूबर से शुडू हो गया था उसमें उन्होंने मागी रखी दुशन चुटाला और यह जीद सिंग जो है मिल रहा है तो यह मुझे नहीं लगता जब किसानों पर लाठी चली त पाकिस्तान से जड़े जोड़े जा रही थी तब दूशन जी नहीं बोले अब क्या बोलेगे सबसे पहले मैं आपके बताना चाहूँगा कि जो किसान अंदूलन है पिछले चार महिने से लोग बॉर्डर के उपर बैठे वे हैं पहले केंद्र के मंतरी बात करते थे अब बात करना भी बंद कर दिया है परदान मंतरी जी कहते में एक फोन की दूरी पर हूँ प्रतु फोन नंबर बताने के लिए तयार नहीं है और खुद फोन करते नहीं है हार्याना के मुख्यमंत्री इनको कभी खालिस्तानी कहते हैं कभी पाकिस्तान के साथ जड़े जोड़ते हैं कभी चैने के साथ जड़े जोड़ते हैं और कहते कहते ही नहीं है ऐसा व्यवार किया है असुगेस के गोले छोटे हैं लाटी चार्ज किया है वाटर कैनन का इस्ते बड़ी बड़ी सिमंट की दिवारें बनवाती सड़कें खोती जैसे किसी दूश्मन देश का वेक्ती दिल्ली की तरफ जा रहा हूं। फिजूली लोग बॉडर के उपर बैटे दें। की नेताओं की अगवाई के अंदर बोर्डर पे किसानों को पर पत्थर बरसाएं गए। तीन डिगरी का टेंपरेचर भी वहाँ पे हुआ। और अब 40 डिगरी का टेंपरेचर भी और 50 डिगरी के टेंपरेचर के त्यारी भी है। सरकार इतनी उदासी ने बात करनी छोड़ दी और किसानों की तरफ कोई ध्यान नहीं दे रही। बुजुर्ग भी बैठे, बोडर के उपर, महिलाएं भी बैठे, बच्चे भी बैठे हुए। मैंने अपनी जिंदगी में इससे शांति पून, इससे लंबा अंदोलन नहीं देखा। इसके विपरित अरविंद केजरिवाल जी, किसानों के पक्ष में पहले दिन से खड़ें तीनों काले कानुन का विरोध उनुने किया और जब किसानों को जेल में डालने के लिए अरविंद केजरिवाल जी ने सेने मांगे गए तो उनुनलने मना कर आखने इनकी सेवा करते हैं जब बीजेपी के निताओं ने बॉर्डर पे बिजली पानी बंद कर दिया इंटरनेट काट दिया तो अर्विन जी पानी के टेंकर लेके पहुंचे वाइफाई लगवाया और कहा कि मैं एक सेवादार के रूप में सेवा करूँ इन्ही सब बातों पे विचार करने के लिए कि सरकार को किसानों से इतनी नफरत क्यों है चाए वो केंद्र की सरकार हो चाए वारियाना की सरकार हो इस अंदोलन को इतना शांति पुन जो अंदोलन चल रहा है उसको खाड़ते के सरकार कोशिश क्यों कर रहे हैं क्यों काले बिनों को वापिस नहीं लेती है क्यों किसानों के साथ आतंक वाजियों जैसा वैवार कर रहे है